ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूँ विशी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. Ashok Leyland क्या करे इस गिरावट में, खरीदे या बेच दे? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। गुड क्वालिटी का स्टॉक है, good quality by management, risk, growth and capital structure for long term investment. आप इसकी सेल्स ग्रोथ देख लीजिए 23.90%। आप इसकी ईबीआईटी ग्रोथ देख लीजिए 68.13%। आप इसमें नेट डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देख लीजिए 0.14 मतलब 0.14। आप इसमें प्लेज शेयर देख लीजिए जो मैं पहले ही बता दे रहा हूँ 9.26% इसके प्लेज शेयर है। अब हम इसके वैल्यूएशन के बारे में बात करेंगे। एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे भी हाल फिलहाल ट्रेड कर रहा है। आप इसकी पी रेशियो देख लीजिए 11.59%। आप इसकी प्राइस टू बुक वैल्यू देख लीजिए 2.64%। आप इसकी ईवी टू इबिटा रेशियो देख लीजिए 7.01%। आप इसमें क्या है कि आर ओ सी देख लीजिए 33.68%। आप इसमें आर ओ ई देख लीजिए 22.79%। अब हम ashok layland के क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। अभी हाल फिलहाल में इसका न्यू रिजल्ट नहीं आया तो अभी हम जो पुराना रिजल्ट है वही देखते हैं। तो आप इसमें देख लीजिए नेट सेल्स देख लीजिए, नेट सेल्स में 39.67% की एक अपसाइड हमें देखने को मिली है। बाद में आप उसका नेट प्रॉफिट देख लीजिए जिसमें 71.46% की एक अपसाइड हमें देखने को मिली है। बाद में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देख लीजिए जिसमें 0.88% की एक अपसाइड हमें देखने को मिली है। अब हम इस कंपनी के एनुअल रिजल्ट के बारे में बात करेंगे जो कि एक ईयर टू ईयर रिजल्ट होता है। आप इसमें नेट सेल्स देख लीजिए, पिछले साल से इस साल में 10.94% की एक अपसाइड हमें देखने को मिली है। आप इसमें नेट प्रॉफिट देख लीजिए जिसमें पिछले साल से इस साल में 18.08% की एक अपसाइड हमें देखने को मिली है। आप इसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देख लीजिए जिसमें भी 0.59% की एक अपसाइड हमें देखने को मिली है। अब हम इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करेंगे। आप देख लीजिए प्रमोटर के पास कितनी होल्डिंग है, 51.12% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है। म्यूचुअल फंड के पास देख लीजिए 6.33% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है। एफ आई एस के पास कितनी होल्डिंग है, 18.75% की होल्डिंग एफ आई एस के पास है। मैंने पहले ही बता दिया कि इस कंपनी ने 9.26% अपने स्टॉक गिरवी रखे हुए। चलिए अब इसके क्या है कि टेक्निकल लेवल भी थोड़ा जान लेते हैं और बाद में हम डिसीजन लेंगे। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और आपको भी किसी स्टॉक के बारे में क्वेरी और जानना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और हम उस पर एक डिटेल वीडियो बनाएंगे। अब हम आ चुके हैं ashok layland के चार्ट के ऊपर। आप देखिए ये चार्ट आपको क्या है कि लगातार डाउन ट्रेंड में दिखता हुआ दिखेगा। बाद में क्या है कि जो इसकी फर्स्ट सपोर्ट लाइन थी वो कितने पे थी, 74 या 75 के ऊपर ये फर्स्ट सपोर्ट लाइन थी जो लॉन्ग टर्म सपोर्ट लाइन बोलते हैं, लेकिन उसको ब्रेक करके नीचे आ गया है अभी हाल फिलहाल में। तो क्या करें, अभी जो इसकी दूसरी सपोर्ट लाइन बनती है वो भी लॉन्ग टर्म सपोर्ट लाइन है जो है 64 के करीब। इधर तो जाना मेरे को थोड़ा मुश्किल लग रहा है, लेकिन फिर भी जा सकता है, ऐसा नहीं बोल तो जा नहीं सकता, क्योंकि ऑल ओवर मार्केट डाउन है, पूरा ऑटो सेक्टर डाउन है, तो मैं भी जा सकता है। तो देखते हैं क्या होता है। तो मैं क्या बोलता हूँ, अभी हाल फिलहाल में आपको नई खरीदारी करनी हो तो रहने दो, क्यों? क्योंकि पूरा मार्केट डाउन है, ऑटो सेक्टर डाउन, तो हो सके ये और भी नीचे जाए, और हो सके अभी क्या है कि ऑटो सेक्टर डाउन तो उसका रिजल्ट थोड़ा सा गलत आ गया, मीन्स कि थोड़ा बुरा आ गया, तो फिर भी ये डाउन जाएगा। तो अभी क्या है कि रिजल्ट का वेट कर लो, बाद में आप जो भी होगा वो लेना है, क्योंकि एक बार रिजल्ट आ जाए तो एक पूरी पिक्चर हमें दिखेगी कि ये क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है कंपनी में। और क्या है कि जो लोग निवेशित है, मतलब जिसने बाय किया हुआ है, तो वो क्या करे, वो अपना जो होल्डिंग है वो ऐसे ही रखे, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि ये ऑल ओवर पहले तो मार्केट डाउन है, बाद में ऑटो सेक्टर भी डाउन है। जब ये ऊपर होगा, मीन्स कि जब ये ऊपर जाना स्टार्ट होगा तो फिर से ये रिकवर कर लेगा। सो क्या करे, जो अपनी पोजीशन में बैठे है वो तो अपनी पोजीशन ऐसे ही रखे, लेकिन जो न्यू है, जो न्यू फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं वो भी हाल फिलहाल थोड़ा रिजल्ट का वेट कर ले, बाद में बाइंग करे। और ये वीडियो आपको कहीं से भी कहीं से भी अच्छी लगे हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड शेयर किया कीजिए। आप लाइक कमेंट करेंगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे ही वीडियो हम और भी लेते आएंगे। सो, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए। हम ऐसे वीडियो हर दो हर दिन लेते आते हैं। चलते मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टट्टा, गुड बाय, जय हिंद।